बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to my channel Bushra की रेसिपीज़ एंड रेमेडीज़। आज मैं बना रही हूँ dahi chicken. बहुत इजी रेसिपी है, बहुत जल्दी बन जाएगी, झटपट से तैयार हो जाएगी। तो रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने एक पूरा जो है वो चिकन ले लिया है, उसके छोटे छोटे पीस कर लिए हैं नॉर्मल जैसे वैसे। इसको मैंने वॉश कर लिया था और इसको मैं साइड पे कर दूँगी। और मैंने एक पतीला ले लिया है, उसमें मैं घी ऐड कर दूँगी। घी मैंने यहाँ पे तकरीबन three to four tablespoon add करने, आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं। अगर आप कम घी डालना चाहें तो थ्री टेबल स्पून भी इनफ है। तो मैंने यहाँ पे तीन से चार चम्मच घी के ऐड किए हैं और इसको मेल्ट कर लेंगे। और अब मैं इसमें ये सारे मसाले मैंने काट कर रखे थे, सब्ज़ मसाले, इसमें मैं ऐड कर दूँगी एक प्याज मीडियम साइज़ का मैंने काट के रखा हुआ था। और फ्लेम जो है यहाँ पे मैंने मीडियम पे रखी हुई है, हाई नहीं है, मीडियम लो पे है, तो बहुत ज़्यादा लो नहीं है, मीडियम फ्लेम पे है यहाँ पे। और ऑनियंस को जो हम थोड़ा सा पहले फ्राई कर लेंगे अच्छे से और बाद में दूसरे मसाले ऐड करेंगे। इनको इतना फ्राई करेंगे कि इनका कलर जो है वो चेंज हो जाए, गोल्डन ब्राउन कर लें। उससे ये होगा कि चिकन में मीठा मीठा सा टेस्ट नहीं आता, तो इनको हम गोल्डन ब्राउन कर लेंगे प्याज को। और मीडियम फ्लेम पे ही हमने इसको फ्राई करना है ताकि इसका कलर चेंज हो जाए। साथ साथ इसको मिक्स करती जाऊंगी ताकि वो एक ही जगह पे ना रहें, वो फिर एक साइड से ही कुक होते रहते हैं। इसको इस तरह से मिक्स करते जाएंगे ताकि वो इवनली कुक हो जाए, इवनली फ्राई हो जाए। तो मैं इसको अच्छे से फ्राई कर लूँगी तब तक कि ये लाइट ब्राउन या गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते। जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं, इस तरह की हमें चाहिए यहाँ पे। जैसे ही वो ब्राउन होंगे मैं इसमें ऐड कर दूँगी चिकन, जो मैंने स्टार्ट में दिखाया, एक पूरा चिकन मैंने लिया था। और साथ ही मैं ऐड कर दूँगी जिंजर गार्लिक का पेस्ट। इससे ये होगा कि चिकन में स्मेल नहीं आएगी। और इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे, इन सबको फ्राई करेंगे थोड़ी देर के लिए। तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि चिकन का जो कलर है वो चेंज ना हो जाए। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू है, मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दें and press the bell icon ताकि आपको मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो मिल सके। तो यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया था। अब मैं इसमें खड़े मसाले जो होते हैं, साबुत मसाले, वो ऐड कर दूँगी। यहाँ पे मैंने साबुत काली मिर्च ली है, तकरीबन छः सात मैंने डाल दी हैं, सारी नहीं ऐड की। तो थोड़ी सी यहाँ पे कलौंजी जाएगी, कलौंजी ऑप्शनल है, डालना चाहे तो डाल सकते हैं। और यहाँ पे हाफ़ टी स्पून जो है वो मैंने ज़ीरा ऐड करना है। इसकी फ्लेम जो है वो मीडियम पे ही है। अब मैं हाफ़ टी स्पून इसमें कुट्टी लाल मिर्च जो होती है दरदरी सी, वो डाल दूँगी। और इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे ताकि ये भी साथ ही फ्राई हो जाए और इनका भी एक अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। तकरीबन दो से तीन मिनट तक इसको इस तरह से मिक्स करके थोड़ी देर के लिए फ्राई करेंगे ताकि इन सब का अच्छा सा टेस्ट और कलर आ जाए। और फिर हम इसमें ऐड कर दूँगी मैं टमाटर जो मैंने काट के रखा हुआ था। यहाँ पे एक लार्ज टमाटर लिया था और उसको मैंने चॉप कर लिया था और वो भी ऐड कर देंगे, इसमें टमाटर ऐड कर देंगे। ये जो रेसिपी है ना, ये बहुत इजी और बेसिक सी रेसिपी है, बहुत जल्दी बन जाती है, बहुत फटाफट बन जाती है।
तो मुझे ये बहुत इजी लगती है बनानी और बहुत मज़े की बनती है। और इसमें ग्रेवी होती है तो ग्रेवी जो होती है वो हम नान के साथ खा सकते हैं, रोटी के साथ खा सकते हैं इजीली। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी कुटी कुटी काली मिर्च। यहाँ पे मैं इसमें इस तरह से फ्रेश कूट कर डाल रही हूँ। आपके पास पाउडर, आप पाउडर भी डाल सकते हैं, बट जो दरदरी काली मिर्च होती है उसका टेस्ट बहुत ज़्यादा होता है, या जो हम फ्रेश इस तरह से डालते हैं कूट कर उसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है। अगर आपके पास दरदरी कुटी हुई है तो वो डालें, वो बहुत अच्छा लगेगी टेस्ट में। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ chicken karahi मसाला। ये टोटली ऑप्शनल है, आप इसकी जगह रेड चिली पाउडर ऐड कर सकते हैं, बट हमें आदत है इस वजह से उसके टेस्ट के लिए हमने वन टेबल स्पून मैंने यहाँ पे chicken karahi मसाला ऐड किया था और वन टीस्पून अभी फ़िलहाल मैंने नमक ऐड किया है और थोड़ी सी हाफ़ टी स्पून से थोड़ी सी कम मैंने रेड चिली पाउडर ऐड की है और हाफ़ टी स्पून यहाँ पे मैं हल्दी का ऐड कर दूँगी। और जो मिर्चें हैं वो थोड़ी सी कम डालनी है, जो पाउडर मिर्च है, क्योंकि वो फिर बहुत स्पाइसी हो जाएगा, क्योंकि हमने कढ़ाई मसाला ऐड किया है। जब हम कढ़ाई मसाला ऐड करते हैं तो लाल मिर्च पाउडर जो होता है वो थोड़ा कम डालना चाहिए, अदरवाइज़ सालन बहुत स्पाइसी हो जाता है। और इसमें कुटी काली मिर्च भी है, वो भी स्पाइसी होती है, तो बच्चे अगर अगर बच्चों के बच्चों ने भी खाना होता है तो इन चीज़ों का थोड़ा सा ख्याल रखना पड़ता है। तो मैं इन सारी चीज़ों को डालकर आपस में मिक्स कर लूँगी अच्छे से और बाद में इसकी भुनाई करेंगे थोड़ा सा पानी ऐड करके। तो थोड़ी देर के लिए इन सब चीज़ों को फ्राई करेंगे। ये बहुत अच्छे से फ्राई हो रही हैं। अब मैं इसे तकरीबन थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी ताकि इस सारे मसाले की अच्छे से भुनाई हो सके। और जब इसकी भुनाई होगी ये ऑयल छोड़ देगा, मसाला अच्छे से कुक हो जाएगा। एक जो कच्चापन सा होता है ना वो थोड़ा इसका अच्छा हो जाएगा, ख़त्म हो जाता है कच्चापन। बेसिकली पानी इसलिए डालते हैं, भुनाई इसलिए करते ताकि उसका कच्चापन दूर हो सके। तो यहाँ पे इसकी अच्छी सी भुनाई हो गई है, इसने ऑयल छोड़ दिया, इसका मसाला अच्छे से कुक हो चुका है। जब इसकी भुनाई हो जाएगी, इसका ऑयल छोड़ देगा, तो मैं इसमें ऐड कर दूँगी दही। दही मैंने यहाँ पे ली है फोर टेबल स्पून। दही मैंने यहाँ पे फोर टेबल स्पून्स इसलिए ली है ताकि उसकी एक अच्छी सी ग्रेवी बन जाएगी, क्योंकि जब हम फिर बाद में खाएंगे तो वो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। और दही जो है वो बहुत हेल्प करती है ग्रेवी बनाने में। और मैं इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी एक बार, ताकि दही आपस में मिक्स हो जाए मसाले में अच्छे से। दही जो होती है वो हमारी ग्रेवी बनाने में बहुत बहुत हेल्पफुल होती है। तो उसके बाद मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी हाफ़ कप के करीब, ताकि चिकन जो है वो थोड़ा सा गलावट की तरफ आ जाए। पानी के बगैर जो चिकन है उसको वो थोड़ा टाइम लेता है, उसको गलाना मुश्किल हो जाता है। तो थोड़ा सा मैं पानी ऐड करूँगी ताकि चिकन जो है वो गल जाए। यहाँ पे मैं कवर कर दूँगी और तकरीबन दस मिनट पे लो फ्लेम पे इसको मैं पकने दूँगी ताकि मसाला और ग्रेवी सब डन हो जाए। तो यहाँ पे तकरीबन दस मिनट हो चुके हैं और ये जो लाल सूखी मिर्च हैं ये मैं बिल्कुल लास्ट पे ऐड करूँगी, क्योंकि ये इस वजह से क्योंकि ये बहुत तीखी होती हैं, ये बहुत स्पाइसी होती हैं, तो ये घुल जाती है अगर अगर हम इसको स्टार्ट में ऐड करते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे इसको लास्ट में ऐड किया है। और तकरीबन पाँच मिनट और मैं इसको लो फ्लेम पे कुक होने के लिए रख दूँगी।
ताकि ये ग्रेवी और जो ऑयल है वो अच्छे से छोड़ दे। थोड़ा सा ये लिक्विड है अभी भी, तो हमें लिक्विड ही नहीं चाहिए, हमें थोड़ा सा थिक ग्रेवी चाहिए इसकी। तो यहाँ पे ये माशाल्लाह बिल्कुल कुक हो चुका है। तकरीबन 10 से 15 मिनट में जो चिकन है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है। और अब मैं इसमें सब्ज़ मिर्चें और सब्ज़ धनिया के ऐड कर दूँगी, फ्रेश काट के मैंने रखा था वो इसमें ऐड कर दूँगी। मैंने यहाँ पे चूल्हा बंद कर दिया था क्योंकि ये पड़ा पड़ा भी और ड्राई हो जाता है, इसलिए पहले ही थोड़ी देर पहले कर दिया करें ताकि उसकी जो अपनी जगह पे वापस आ जाए और ग्रेवी बहुत ज़्यादा ड्राई ना हो। थोड़ी सी जब ग्रेवी हो तब चूल्हा बंद कर सक बंद कर सकते हैं, फ्लेम ऑफ कर सकते हैं, क्योंकि वो पड़ा पड़ा भी फिर और ड्राई हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने इसको डिश आउट कर लिया है। यहाँ पे ये माशाल्लाह ग्रेवी जो है बिल्कुल परफेक्ट रेडी है। ये नान के साथ खाई जा सकती है, आराम से रोटी के साथ खा सकते हैं, क्योंकि चिकन का ग्रेवी हो तो ही मज़ा आता है खाने का। तो I hope आज की ये मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये dahi chicken की रेसिपी पसंद आई हो, ग्रेवी वाला जो मैंने आज बनाया, आगे और भी अच्छी अच्छी इजी रेसिपीज़ आपसे शेयर करूँगी। तब तक के लिए thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।